मानव शरीर जिसे की हम human body भी बोलते हैं काफी जादा important topic है science का और friends हर exam में इस topic से question पूछे ही जाते हैं तो friends आज मैं आपके लिए इस topic का complete video लेकर आया हूँ आप सभी की demand आ रही थी friends की मानव शरीर पे आप सभी को video चाहिए तो friends आज आपके लिए मानुशरी पे topic पे वीडियो लेकर आया हूँ और ये complete video होगा जितने भी कोशन exam में पूछे गए हैं अब तक जिनके आने के chances हैं वो सभी कोशन मैं आपको आज इस video में करवाने वाला हूँ friends यकीन मानिए हर exam के लिए ये video काफी जादा useful रहने वाला है तो चलिए शुरू कर लेते हैं first question से first question है मारा रक्त को शुद करने वाला अंग कोन सा है सही answer है kidney kidney जिसे की हम हिंदी में व्रिक भी बोलते हैं friends ये रक्त को शुद करने वाला अंग है ये आपको याद रखना है next question मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कोन सा है friends question को ध्यान से समझना है इस question में आप से ये पुछा जाए कि मनुष्य के शरीर का बहारी सबसे बड़ा अंग कोन सा है तो आपका आंसर होगा तो अच्छा अगला question मानुष्य का सबसे बहारी अंग कोन सा है सही answer है liver जिसे की मैं आपको बता यकरित भी बोलते हैं ये मनुष्य का सबसे बहारी अंग है ये question अगला कोशन, मानो शरीर में गुनसोतरों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है, मानो सुतर में कुर्मिला के 46 गुनसोतर होते हैं, और अगर हम जोडों में बात करें, 23 जोडे होते हैं, दोनों तरह से आपने आंसर याद रखना एक्जाम में पूछा जाता है. अगला कोशन, लाल रक्तकन, जिसे कि हम RBC भी बोलते हैं, और इसका विज्ञानिक नाम है Erythrocyte, ये भी आपको याद रखना है. पूछा गया है कि RBC यानि कि लाल रक्तकन का जीवन काल कितने दिन का होता है? सही आंसर है, 120 दिन का होता है. मानव शरीर में सबसे कठोर तथव कौन सा है? सही आंसर है, Animal. एनमल जो फ्रेंट्स हमारे दांत होते हैं, दांत जिसका बना होता है, उसी को हम एनमल बोलते हैं, और ये हमारे शरीर का सबसे कठोर तथव होता है. ये ह इसही सही आंसर है, 7.4 जो है ये मानव रख्त का पीयच मान होता है? अगला कोशन, मानो शरीर में सबसे छोटी हड़ी कौन सी है सही आंसर है, स्टैपिस जो है, ये मानो शरीर में सबसे छोटी हड़ी होती है और आपको फेंच यही बताओना अच्छी है, कि ये हमारे कानों में पाई जाती है अगला कोशन, मानो शरीर में सबसे मजबूत मानस्पेशी कौन सी है सही आंसर है मासेटर मासेटर जो है ये मानो शरीर में सबसे मजबूत मानस्पेशी होती है ये आपको याद रखना एक्जाम में पुछा जाता है अगला कोशन, कौन सा उत्तक हड़ी को मांस्पेस्टी से जोड़ता है सही आंसर है, टेंडन टेंडन जो होता है फेंड्स, ये हड़ी को मांस्पेस्टी से जोड़ता है ये आपको याद रखना है प्लाजमा में जल का प्रतिशत कितना होता है सही आंसर है लगबग 90 प्रतिशर जो है प्लाजमा में जल पाया जाता है ये आपको याद रखना है अगला कोशन मानो शरीर में जल की मातरा कितनी होती है सही आंसर है लगबग 60 प्रतिशर जो है ये मानो शरीर में जल की मातरा होती है मनुश्य में रक्त की मातरा कितनी होती है सही आंसर है लगभग 5-6 लिटर जो है यह मनुश्य में रक्त की मातरा होती है यह आपको याद रखना है सर्व ग्राही रक्त समू कौन सा होता है आंसर है AB प्लस AB प्लस जो है यह सर्व ग्राही रक्त समू होता है यानि कि universal recipient होता है शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है सही आंसर है तोचा मैंने आपको उपरी समझा है था कि जो तोचा है ये सबसे बड़ा अंग है और पुछा जाए कि आंतरिक अंग कौन सा है तो मैंने आपको बताया था लीवर होता है मनुष्य के हिरिदे में कितने कोश्ट है यानि कितने चैंबर होते है आंसर है चार कोश्ट है होते है मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है सही आंसर है तंतरी का तंतर मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का नाम है मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस वीडियो मैंने आप सभी के लिए गिफ्ट रखा है, गिफ्ट यह है कि मैं आपसे दो कोशन का टेस्ट लूँगा, दोनों कोशन का अगर आप सही आंसर देते हो, तो अगर आप 5 लगी स्टुडेंट में आते हो, तो आपको हमारी तरफ स अमीनों अमल की संख्या कितनी होती है, सही आंसर है 20, लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है, आंसर है टॉइलीन जो है ये लार में पाया जाने वाला एंजाइम है, मानव शरीर में टीबिया नामक हड़ी कहां पाई जाती है, सही आंसर है मनुश्य के पैरों में, अगला कोशन, मानव शरीर में परती दिन लगभग कितना मूतर बनता है सही आँसर है, लगभग 1-5.5 लिटर नेक्स कोशन कर लेते हैं, लिंग निर्धारन होता है सही आँसर है, पुरुशों के क्रोमोजोम पर लिंग का निर्धारन होता है या आपको याद रखने है फेंट पुरुशों में जो XY क्रोमोजों होता है और याद रखने है आपको XY और जो महिलाई होती है उनमें XX क्रोमोजों होता है मानव शरीर में रक्त परी भर्मन में कितना समय लगता है? आंसर है 23 सेकंड मनुष्य का हिरिद्य कितनी बाद धड़कता है? आंसर है 72 बार परती मिनट रक्त चाप मापने का यांतर कौन सा है? आंसर है Sphigmo Manometer भोजन की पाचन के रिया कहां से प्रारंब होती है? आंसर है मुक से शोईत रक्त कंग का जीवन काल कितना होता है? आंसर है 2-4 दिन यह आपको याद रखना है अप्रोक्सिमेट टाइम है कहीं पर आपको 2-3 दिन भी मिला हो सकता है अगला कोशन मनुष्य के सौंदरे का अध्यान क्या कहलाता है? सही आंसर है कैलो लॉजी कैलो लॉजी जो होता है मनुष्य के सौंदरे का अध्यान कहलाता है यह पूरा वीडियो आप देख लेना एक्जाम में कोई भी ऐसा कोशन ना होगा जो मैंने आपको इस वीडियो में ना करवाया थो वीडियो मेरा के 333 कोशन है पूरा वीडियो आप 2-3 बार देख लेना इस वीडियो को बनाने बहुत महनत लगी है अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अगला कोशन कर लेते हैं स्वस्त मनुशे के सवशन दर लगभग कितनी होती है आंसर है 16-18 बार प्रती मिनट मानव मस्तिश का वजन कितना होता है आंसर है 1350-1400 गराम के बीच मानव मस्तिश का वजन होता है मानव शरीर में सबसे मजबूत हड़ी कहां होती है आंसर है जबरे की हड़ी जो होती है ये मानव शरीर में सबसे मजबूत हड़ी होती है और उपर मैंने आपको इस हड़ी का नाम भी बताया है अगला कोशन, रक्त की मात्रा शरीर के बहार का कितना होता है आंसर है लगभग 7 प्रतिशयत नेक्स कोशन, मानव शरीर में उतकों का निर्मान किस से होता है आंसर है, प्रोटीन से मानव शरीर में उतकों का निर्मान होता है, यह आपको याद रखना है अगला कोशन, मूतर किस कारण से दुरगंद देता है आंसर है, यूरिया की उपस्थिती के कारण मूतर दुरगंद देता है नेक्स कोशन, स्टार मार कर लीजे, हर साल रिपीट होता है डिने की आकरिती को क्या कहते है आंसर है, डबल हैलिक्स क्या जाता है अगला कोशन, एपिडर्मिस में तवचा की कितने परते होती है आंसर है, पांच मानव शरीर की सबसे कमजोर हड़ी कौन सी है आंसर है, रीड की हड़ी जो है ये मानव शरीर की सबसे कमजोर हड़ी होती है आंख की कौन सी संदचना सबसे समेधन शील होती है लेकिन इसमें रक्त वहीकाई नहीं होती आंसर है, कौर्निया एक्जाम के लिए काफी important है इसे भी star mark कर लीजिए अगला question मानव के मस्तिश का सबसे बड़ा भाग कौन सा है आंसर है, सैरीब्रम सैरीब्रम जो हता है, ये मानव के मस्तिश का सबसे बड़ा भाग कहलाता है ये आपको याद रखना है अगला question, हर साल एक्जाम में रिपीट होता है लाल रक्त का निकाई, यानि की RBC मुखेता कहां बनती है आंसर है, अस्थी मज़ा में अस्थी मज़ा को, friends, हम bone marrow भी बोलते है ठीक है, friends, bone marrow भी कहा जाता है ये आपको याद रखना है उमीद करता हूँ, friends, आपको जितने भी कोशन मैं करवा रहा हूँ सभी कोशन आपको important लग रहे हैं क्योंकि, friends, आप सभी को बता है कि इसी type of कोशन हर साल एक्जाम में रिपीट होते हैं तो, friends, एक तरह का आपके लिए revision वीडियो है मानव शरीर में यूरिया का निर्मान की संग में होता है आंसर है, यकरित में मानव मनुश्य के शरीर में खून के शुद्धी करन की प्रकिरिया को क्या कहते हैं आंसर है, रक्त अपोहन जिसे की हम डाइलेसिस भी बोलते हैं अगला कोशन मानव शरीड की सबसे लंबी अस्थी कौन सी होती है आंसर है फीमर या बोल सकते हो जो हमारे जांगों की हड़ी होती है यह मानव शरीड की सबसे लंबी अस्थी कहलाती है और सबसे मजबूत अस्थी भी यही होती है अगला कोशन एक समाने व्यक्ति के रक्त का आउसत pH मान कितना होता है मैंने आपको उपर बताया था 7.4 होता है या आपको याद रखना है तो आउसत पुछा गया है तो 7.35 से लेके 7.45 pH व्यासक मानव में कितनी अस्थियां होती है आंसर है 206 लार किसके पाचन में सहायक होती है आंसर है स्टार्च के पाचन में किस प्रकार की संधियों द्वारा हमारी खोपड़ी की अस्थियां परस पर जूड़ी होती है आंसर है अचल संधी ये भी आपको याद रखना है नेक्स कोशन करवाने से पहले फैंस अब मैं आपके दो कोशन का मैं टेस्ट रखा है तो आपने अपना आंसर कॉमेंट बॉक्स में जरूर देना है और अगर आप लग्की स्टुडेंट होंगे तो आपको हमारी तरफ से जो हमारी 50,000 की GK की बुक है वो बिल्कुल फ्री दिया जाएगा अगर आप लग्कुल सही आंसर देते हो तो आपने कॉमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताना है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है तो दोनों आंसर भी बताने है तो कोशन है हमारा की मानव शरील में गुन सूतरों की संख्या कितनी होती है चार ओप्शन है आपके पास दूसरा कोशन है टेस्ट का मानव रख्त का पी एच मान कितना होता है फैंट दोनों कोशन का आंसर आपने कॉमेंट बॉक्स में देना है वीडियो कैसी लगी रहने वालों में RBC की संख्या अधिक होती है क्योंकि आंसर है पहार पर वायू कम संगरित होती है अगला कोशन सनायू किसको जोडता है आंसर है अस्थी को अस्थी से जोडता है सनायू जिसे की हम लिगामेंट भी बोलते है दोनों नाम आपने याद एकने हैं दोनों नाम एक्जाम में पूछे गए है अगला कोशन रक्त सम्हू यानि कि बलट ग्रूप्स की खोज करता कौन थे आंसर है कार्ल लैंड स्टीनर ये कोशन भी एक्जाम में कई बार पूछा गया है फेंट यकीन मानिये फेंट अगर आप ये वीडियो यहां तक देख चुके हो तो फेंट पूरा वीडियो अब जरूर देख जाना एक्जाम में बहुत ज़ा हैल्प मिलेगी मेरी बात फेंट आप यकीन कर लेजिए अगला कोशन मा और शिशू के मध्य गले लगना या चूमना किस हर्मोन को किस तरावन को प्रेडित करता है आंसर है ऑक्सिटोसिन हर्मोन स्टार मार कर लिजिए अंध बिंदू या पित बिंदू आंक के किस भाग में पाए जाते हैं आंसर है द्रिष्टी पटल जिसे की हम रेटिना भी बोलते हैं अगला कोशन सरवाधिक विशाक्त उत्सरजी परदात कौन सा है आंसर है अमोनिया रक्त में गुलुकॉस का स्थर किसमें वेक्त किया जाता है आंसर है मिलीग्राम प्रती डैसिलीटर में रक्त किस प्रकार का उत्तक है आंसर है तरल संयोजी उत्तक सही आंसर है तरल संयोजी उत्तक जिसे की हम फ्ल्यूट कनेक्टिव टिशू भी बोलते हैं नेक्स कोशन स्टार मार्क कर लिए जैसे मानव की जीवन काल में कितने दांट दो बार विक्सित होते हैं आंसर है medula oblongata ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन malaria रोक से कौन सा अंग प्रभावित होता है आंसर है पलिया जिसे की हम spleen भी बोलते है जिका वायरेस का वाहक कौन सा मच्छर है आंसर है adis मच्छर मानव शरीर का कौन सा अंग Alzheimer रोक से प्रभावित होता है आंसर है मानव मस्तिष्क Alzheimer रोक से प्रभावित होता है जल में किसकी अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग होता है आंसर है cadmium कोन सी गरंती वृद्धी हार्मोन का रिसाव करती है आंसर है पिऊश गरंती जो है ये वृद्धी हार्मोन का रि आंसर है केल्शियम और फॉस्फोरस मानव शरीर में कौन सी रक्त कोशिकाई संकर्मन से शरीर की रक्षा करती है आंसर है शोयत रक्त कनिका यानि की WBC आरेच कारक का नाम किस जन्तू से संबंदित है आंसर है बंदर से किस अंग में प्रोटीन्स का पाचन पूर्ण होता है आंसर है आंत मनुष्य में मेरू तंत्रिकाउं यानि कि स्पाइनल नर्वस की संख्या कितनी होती है आंसर है 31, जोडी अतियाधिक उचाई पर जाने पर मानो शरीर में लाल रक्त कनिकाउं की संख्या पर क्या प्रभाव परता है आंसर है लाल रक्त कनिकाउं की संख्या में व्रिद्धी हो जाती है अगला कोशन हिरिद्य की धरकन किस तत्व द्वारा नियंतरित की जाती है आंसर है potassium और potassium का formula होता है के यह आपको याद रखना है exam में कई बार पूछा गया question है friends अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं, वीडियो की quality पसंद आ रहे हैं, content पसंद आ रहे हैं, वीडियो को like और share ज़रूर करना friends आपके लिए important information, अगर आप किसी भी exam के त्यारी कर रहे हो, हमारी current affairs की book है, हमारी gk की book है, market में launch हो चुकी है, रवी current affairs के नाम से यह हमारी book है, अर्धवाश्य की किताब है, हर exam के लिए काफी useful है, friends आप इस book को सरिफ flip card या amazon से ही खरीच सकते हो, friends आप इस book को खरीच के काफी जादा मजबूत बना सकते हो, topic wise सभी question हमने इसमें लिये हैं, और easy language हमने सब कुछ समझाया हुआ है, और friends हमारी जो gk की book है, वो भी काफी useful है, उसमें science, quality, history, economics, मतलब geography, सब कुछ friends हमें डाला हुआ है, complete सार संख रहे किताब है, 50,000 इसमें हमने question डाले हुए हर exam के लिए काफी useful है, 95% से जादा question directly हमारी book से मिलेंगे, तो Ravi GK book को भी आप खरी सकते हो, flip card या Amazon से, Ravi GK book, ठीक है friends, दोनों का link में वीडियो के description में डाल दूँगा, वहाँ से जागे आप इस book को खरी सकते हो, अगला question है हमारा, solution में बहार निकली, वाईयो में CO2, CO2 लगभग चार प्रतिशयत, अगला question, मनुश्य में कपालिये तंतरिकाओं, यानि की cranial nerves की संख्या कितनी होती है, आंसर है 12 जोडी, हीमोफिलिया एक अनुवांशिक विकार है, जिसमें सही आंसर है, रक्त का सकंदन नहीं होता, एक्जाम के लिए काफी important है, एक धड़कन या हिरिद पे रख, यानि की bio catalyst, आंख में प्रकाश तरंगे कि स्थान पर सनाईयों उद्योगों में परिवर्तित होती है, आंसर है द्रिष्टी पटल, लडो और उडो के नाम से किस हार्मोन को जाना जाता है, आंसर है Adrenalineal को, HIV द्वारा होने वाला रोक कौन सा है, आंसर है AIDS, और फ कितनी होनी चाहिए, सही आंसर है 2,00,000 से अधिक, मानो शरीर में सबसे छोटी अंतस्तरावी गरंथी कौन सी है, आंसर है प्यूश गरंथी, जिसे कि हम pituitary gland भी बोलते हैं, और यह कहां पाया जाता है, हमारे मस्तिश में पाया जाता है, यानि कि हमारे brain में पाया जाता है, इसका जो अकार होता है, मर्टर का जो दानो दाफेंट इतना बड़ा होता है, ये भी आपको याद रखना है, रक्त चाप, रक्त दाब, या बोलते हो, रक्त दाब मापने के लिए कि सुपकरन का प्रियोग किया जाता है, स्फिग्मो मैनोमेटर का प्रियोग किया जाता है मानव शरी का समाने तापमान कितना होता है most important question है तो फैन सही answer है अगर हम बात करें Fahrenheit में 98.6 degree Fahrenheit होता है Fahrenheit scale पर Celsius पर बात करते हैं 37 degree Celsius होता है Celsius scale पर और अगर हम बात करें Kelvin scale पर तो 310 Kelvin होता है तो तीनों आपको याद रखना है एक्जाम में कोई भी आपसे पूछा जा सकता है अगला कोशन insulin hormone किस अंग से स्तरावित होता है आंसर है अगनाशिय से most important question है आपके लिए अगला कोशन डेंगू बुखार होने पर मानो शरीर में किसकी कमी होने लगती है आंसर है platelets की कमी होने लगती है अगला कोशन वरिकों के काम ना करने पर रक्त में यूरिया की मातरा बढ़ जाती है इसे कहते हैं आंसर है यूरिमिया अगला कोशन अलिज़ा परिक्षन किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है आंसर है AIDS के लिए अगला कोशन नाखुनों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है आंसर है कैरेटिन पाया जाता है ये भी कई बार पुछा जा चुका है कोशन अगला कोशन यदि एक पिता का रक्तवर्ग A है और माता का रक्तवर्ग O है तो उनकी संतान का रक्तवर्ग कौन सा हो सकता है रोग होने की संभावना होती है आंसर है बैरी-बैरी प्लाजमोडियम पर जीवी का वहक जीव कौन सा है आंसर है मच्छर एक्जाम में कई बार पुछा गया है MRI का पून रूप क्या है आंसर है Magnetic Resonance Imaging यह भी आपको याद रखना एक्जाम में पूछा गया कोशन है फ्रेंट्स उमीद करता हूँ आपको सभी कोशन अच्छे से समझ आ रहे होंगे और याद भी हो रहे होंगे इसी वीडियो में मतलब फ्रेंट्स मैं आपको कम टाइम में सबसे जादा content देने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको एक्जाम में बहुत जादा help मिले फ्रेंट्स अगर आपको मेरी यह महनत पसंद आ रहे है वीडियो को like और share जरू करिये और हमारी GK की book जो है वो सबसे best book है अब तक की market में मतलब एक्जाम में directly question हमारी book से ही छप रहे है तो आप उस book को flip card या Amazon से खरीज सकते हो और हमारी जो current affairs की book है जिसका नाम है रवी current affairs उसे भी आप flip card या Amazon से खरीद के अपने exam की त्यारी को मजबूत बना सकते हो अगला question BMD test यानि बोसकते हो BMD परिक्षन किसकी पहचान करने के लिए किया जाता है answer है सही answer है इसका अस्थी रंदता यानि की osteoporosis के लिए BMD का full form होता है bone mineral density या आपको याद रखना है अगला question potassium अलपता किसके संबंध है answer है नेम्न रक्तचाप से अगला question मधुमे के उपचार में परियोग होने वाले हार्मोन insulin का विशकार किस ने किया था answer है FZ batting ने अगला question समाने जुकाम यानि common cold किस वारिस के द्वारा होता है answer है reno vishanu द्वारा कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आंच से स्तरावित होता है answer है secretine अगला question कर लेता है exam के लिए important है हिरिदय की धड़कन की गती किस के द्वारा बढ़ती है answer है अनू कमपी तंत्री का द्वारा जैविक प्रकिरिया को तेज करने में कौन सा प्रधात उतरदाई होता है answer है enzyme भोजन विशाकता किस जिवानों के कारण उत्पन होती है answer है salmonella bacillai alcohol के निराविशन यानि की detoxification के लिए कौन सा मानव अंग उत्तरदाई है answer है यकरित काफी बार पूछा जा चुका है question अनिमिया रोग किस पोश परधात की कमी के कारण होता है answer है folic acid नेक्स कोशन फैनिल कीटो नियूरिया रोग किस से संबंदित है answer है मानसिक जड़ता से प्रेरक कोशल यानि की motor skill मस्तिक्ष के कौन से भाग के साथ संबंदित है answer है ललाट भाग या बोल सकते हो frontal low friends अब हो क्या होता है कि science में English वाले word भी याद रखने होते है मनुश्य के कंकाल में कबजा संधी यानि की हिंड जॉइंट का एक उतक्रिश उधारन की नस्थियों की संधी में मिलता है answer है अलना एवं हूमिरस next question है मारा संक्रिमें चुहे के काटने से कौन सा रोग होता है answer है प्लैक रोग होता है अगला कोशन सलफा दवाईया किन बिमारियों के उपचार के उपयोगी है answer है जिवानों जनित बिमारियों के लिए अगला कोशन star marker लिजिए मानो शरीर की सबसे लंबी शिरा कौन सी है answer है great saphenous शिरा यानि की ये पैर में उपस्तित होता है अगला कोशन DPT वैक्सिन का प्रियोकिन बिमारियों से बचाव के लिए किया जाता है सही answer है dipteria, kalikasi एवं tetanus अगला कोशन रक्त को हिरिदय तक पहुचाने वाली धमनिया क्या कहलाती है answer है हिरिदय धमनिया या वो सकते हो coronary arteries या आपको याद रखना है और friends अगला कोशन विल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है answer है brick यानि kidneys मानो शरी का वह अंग जो glycosin के रूप में कार्बोहाइट्रेट का भंडारन करता है answer है यकरित मनुश्य में मदू में रोग किस हार्मून की कमी से होता है answer है insulin ये question भी exam में कई बार पूछा जा चुका है next question पाचन तंतर के किस रस में कॉलोरेस्ट्रोल पाया जाता है answer है पित में मानो शरीरी की सबसे बड़ी गुहा कौन सी है answer है कोलम या बो सकते हो स्पलेकनिक गुहा अगला question अधिकतर कीट किस प्रकार सोशन किरिया करते है answer है स्वाशनली परनाली के द्वारा तंतरीका तंतर का विकास और पथम किस जीव में माना जाता है answer है hydra में तो प्रेंट आपको याद रखना है कि hydra में तंतरीका तंतर का विकास और पथम माना जाता है अगला कोशन ब्रिद व्यक्ति का रक्त दाप समानेता सही आंसर है बढ़ जाता है अगनाश को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है आंसर है सिक्रिटिन रक्त दाप का नियंतरन किस ग्रंथी द्वारा होता है आंसर है अधिब्रिक ग्रंथी या बोसकते हो अड्रिनल ग्लैंड के द्वारा रक्त दाप का नियंतरन होता है माना भ्रून का हिर्द्य संपंदन कब प्रारंब होता है आंसर है विकास के चौथे पांचवे सब्ता में सनायूं एवं कंडराएं कैसे उत्तक हैं आंसर है सन्योजी उत्तक लाइपेज दुआरा वसा के जलिये अब घटन के पश्चाथ क्या प्राप्थ होता है आंसर है वसी एमल और गिलिसरॉल अगला कोशन हैमिकार डेटा संग के जीवों में किस प्रकार किस दौरा किस के दौरा उत्तसर्जन होता है आंसर है कोशिका गुच जिसे की हम गलॉमेरियूलस भी बोलते हैं अगला कोशन मुत्री की मातरा का नियंतरक है सही आंसर है ADH जिसका फुल फॉर्म होता है अगला कोशन अगला कोशन आंसर है आंखों को शीत निदरा के दौरान मेढग किस अंग से सोशन करता है आंसर है केवल तोचा से अगला कोशन कर लेते हैं यातायाद पुले शराब के नशेवाले व्यक्ति की स्वाश जाँच में किस गैस के मिश्रन का प्रियोग करती है आंसर है पोटैशियम, डाइक्रोमेट, सल्फियूरिक अमल कौन सी औशदी मूत्र के इस तराव को पृत्साहित करती है आंसर है डाइ, यूरेक्टिक मानो शरीर में भूग तथा त्रिप्ती मस्तिक्ष के किस भाग त्वारा नियंतरित होता है आंसर है हाइपोथेलमस पशों के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है आंसर है ऑक्सिटोशिन हार्मोन का अगला कोशन कर लेते है शोआशोच यानि ब्रीधिंग्स में बहार निकली वायू में ऑक्सिजन की कितनी मातरा होती है आंसर है लगबग 17% अमाश्या की भित्ती से कौन सा हार्मोन स्त्रावित होता है आंसर है गैस्ट्रेन अगला कोशन कर लेते हैं ऑक्सिशोशन की क्रिया कोशिका के किस भाग में संपन होती है आंसर है कोशिका द्रव्वे एवं माइटोकॉंट्रिया स्वशन द्वारा उत्पन उर्जा का संचय किस रूप में होता है आंसर है ATP अनुमे कार्बोहाइड्रेट तथा वसा मेटाबॉलिजम के प्रमुक अंतिमुत्पाद है आंसर है कारबन डाइकसाइड एवं पायरविक अमल अगला कोशन अवाविय सोशन यानि की अनारोबिक रेस्पिरेशन में कौन सी प्रकिरिया होती है आंसर है माना में स्वाश दर प्रती मिनट लगभग कितनी होती है आंसर है बारा से पंदरा बार अगला कोशन फाइल एरिया किसके कारण होता है आंसर है गोल क्रीमी दुआरा यानि की राउंड वॉम नेक्स कोशन सिलिकॉसिस रोग किस अंग से संबंदित है आंसर है फेफड़े से स्टार्च के जल अब गठन से कौन सा एंजाइम बनता है आंसर है एमाईलेस रिदे की धड़कन नियंतरित करने के लिए क्या विशक है आंसर है सोडियम कम नींद आने के लिए किस चिकिसा शब्दवाली का प्रियोग किया जाता है आंसर है आनिद्रा का यानि की इनस्वाम्निया या बोच सकते हो स्लिपलेसनेस अगला कोशन मस्तिक्ष का कौन सा भाग गुर्तवा करशन के विरुद शरीर का समर्थन करता है आंसर है अंतराली केंद्रक या बोच सकते हो इंटरस्टीशियल नूकलियस एक्जाम के लिए काफ़ी इंपॉरेंट है मलेरिया प्लाजमोडियम नामक परजीवी की खोज किस विज्ञानिक ने की थी सही आंसर है सर रोनाल्ड रोस ने एक्जामोड ने इमारा ट्यूमर की पहचान के लिए किस रेडियो धर्मी समस्थानियक यानिक रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स का प्रियोग किया जाता है आंसर है आरसेनिक सहतर अगला कोशन सालक टी का किस रोक से संबंदित है आंसर है पोलियो से संबन्दित रखता है अगला कोशन थारोड ग्रंथी को थारोक्सीन स्त्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अन्तस्त्रावी हार्मोन कौन सा है आंसर है टी-एसेच यानि की थारोड स्ट्यूमिलाइटिंग हार्मोन किस हार्मोन में आयोडिन उपस्थित होता है आंसर है थाइरोक्सिन शरीर में प्रतिवर्ती किरियाओं का नियंतरन एवं समन में कौन करता है आंसर है मैरू रजू दुख्द निसकाशन हार्मोन ओक्सिटोशन का स्तराव कौन सी करंथी करती है आंसर है प्यूश गरंथी यानि कि पिचुवेटरी ग्लैंड मलेरिया रोग किस जीव कारण होता है आंसर है प्रोटोजोवा अगला कोशन कर लेते हैं एफलाटॉक्सिन खादे विशाक्तन द्वारा कौन सा अंग प्रभावित होता है आंसर है यकरेत अनुवांशिक रोग लिंग सहलगन कि क्या है आंसर है रोयल हीमोफिलिया नेक्स कोशन कर लेते हैं मनुश्य के शरीर में रक्त प्रभा की गतिम आपने के लिए किस रेडियो एक्टिव तातों का प्रियोग किया जाता है आंसर है रेडियो सोडियम अगला वीडियो किस टापिक के ऊपर पढ़ना है मुझे comment box में बता सकते हो आपके लिए मैं वो वीडियो ज़रूर ले करांगउ तो आपने comment ज़रूर करना है कि आपको अगला वीडियो किस टापिक के पढ़ना है अगला कोशन वैसो प्रोशिन हॉर्मोन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है आंसर है डाई यूरेसिस अगला कोशन और स्तन एक समानने मानव बस्तेश का भार कितना होता है आंसर है 1.36 किलोग्राम अगला कोशन स्तन धारियों में दुग्त स्तराव को कौन से हार्मोन उतेजित करते हैं आंसर है ऑक्सिटोशिन एवं प्रोलैक्टेन फ्रेंट सकर आपको वीडियो पसंदारी है वीडियो की कॉलिटी पसंदारी है मेरी महनत पसंदारी है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए कॉमेंट बॉक्स में अपना फीड़बैक भी जरूर दिए आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है अगला कोशन डाउन सिंड्रोम नामक अनुवांशिक विकार किसके कारण होता है आउनसर है गुन सुतरों की संख्या में परिवर्टन के कारण नेक्स कोशन हमारा रक्त कैंसर होता है जब शोयत रक्तकन की संख्या हो जाती है आउनसर है 12,000 पर सीसी अगला कोशन अगला कोशन हमारा Acquired Immuno Deficiency Syndrome आप सभी की demand आ रही थी कि आप मुझे live देखना चाहते थे तो friends, आप मेरी blogging channel को subscribe कर सकते हो friends, वहाँ पे मैं जल्दी live आने वालो हूँ मेरे blogging channel का नाम है रवी अदिती ब्लोक्स ठीक है friends, और मैं friends, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे साथ हार्मोन्स की अनितिमेता के कारण होने वाले रोक को क्या कहा जाता है आंसर है कार्यातमक रोक athlete food नामक बिमारी किससे होती है आंसर है फुफन दियाने की fungus से AIDS की उपचार के लिए सबसे उप्युक दबा कौन सी है आंसर है जीडो वुडिन रक्तदाप के उपचार में किस कनिक पौधों का प्रियोग किया जाता है आंसर है सरप गंधा AIDS virus HTLV3 की खोज किस ने की थी आंसर है रॉबर्ट गैलो ने मानोशरी की किस संदचना में क्रीमी रूप परी शेशी का पाई जाती है यानि कि वर्मी फॉर्म एपेंडिक्स पाया जाता है आंसर है बड़ी आंत में अगला कोशन शरीर के अन्य सभी अंगों की तुलना में किस अंग को ऑक्सिजन की आवशकता सरवाधिक होती है आंसर है मस्तिश को अगला कोशन ब्राइट स्रोक से शरी का कौन सा अंग प्रभावित होता है आंसर है गुर्दा किस कारण से उतकों में अक्सीहमोगलोबिन से अक्सिजन निकल कर उतक क्रदव्यों में जाती है आंसर है ओटू की कमी और सियोटू की अधिकता के कारण भोजन ग्रहन के पश्चात आहार नाल की तरंग गती और इसकी दिवार की गरंथियों के स्तरावन का उतेजन की संग द्वारा होता है आंसर है परानू कमपी तंतर मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी होए आंसर है महा धमनी जिसे कि हम आयोटा बोलते है सिलिकोसिस क्या है आंसर है फेफरों से संबंदित रोग किस गरंथी को मास्टर गरंथी भी कहा जाता है आंसर है प्यूश गरंथी को मानव शरीर में सबसे बड़ी अंतरस्तरावी गरंथी कौन सी है आंसर है thyroid अगला कोशन glycolysis के एक के enzyme कहां पाये जाते हैं आंसर है कोशी का द्रव्वे में यानि की cytoblasm थैलिस्मिया के रोगी में शरीर किसके संसलेशन की चमता नहीं रखता है आंसर है hemoglobin अमाश्या में भोजन के जिवानों को को नश्ट करता है आंसर है HCL अगला कोशन रखत समों A, B को सारव भूमिक ग्राही क्यों बाना जाता है अंसर है इसका क्योंकि A, B रखत समों में परती रक्षी नहीं पाये जाते अगला कोशन मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होती है अंसर है Zinc अगला कोशन गुर्दे की कार्यात्मक इकाई क्या है? आंसर है नेफ्रोन अगला कोशन तंत्री का उत्तक का प्रमुक कार्य क्या है? आंसर है उत्तेजनाओं को प्राप्त करना तथा मेरू रजूंक वे मस्तिश के आवेख भीजना किस अंग को मानव शरी का रख्त बैंक कहा जाता है? आंसर है पलिहा यानि की स्प्लीन अगला कोशन इस्तरियों की तुलना में पुरुष वर्नाधता से अधिक प्रभावित होते हैं आंसर है उनमें केवल एक एक्स क्रोमोजॉम होता है अगला कोशन जो मनुशे यह नहीं समझ पाता कि कब उसे भोजन करना रोग देना चाहिए वह किस रोग से पेड़ित है? आंसर है बुलीमिया रोग से पेड़ित है थाइमस गरंथी द्वारा उत्पन होने वाला हार्मोन कौन सा है? आंसर है थाइमोसिन अगला कोशन क्लोरेस्ट्रोल की समान्य सीमा मानों में कितनी है? आंसर है एक सो पच्चास से दोसो साथ मिलिगराम परती 100 मिलीटर कौन से तंत्र हमारे शरीर में समन्में का कारे करते हैं? आंसर है तंत्री का एबवं अनतस्थरावी तंत्र यानिकी एंडोक्रिन सस्टम अगला कोशन सिकल सेल एनेमिया का रोग किसकी विक्रिती से होता है आंसर है RBC यानि की Red Blood Cell अगला कोशन गर्मिरोदक दवाईयां के रूप में किस हार्मोन की गोलियां दी जाती है आंसर है Estrogen यह आपको याद रखना है अगला कोशन कार्बो हाईडरेट किस रूप में शरीर में संगरित होता है आंसर है Glycosin के रूप में कार्बो हाईडरेट शरीर में संगरित होता है नेक्स कोशन यूरोक्रोम का निर्मान कैसे होता है आंसर है लाल रुधिर करनिकाओं के हीमोगलोबिन से यूरेकुरूम का निर्मान होता है यह आपको याद रखना है अगला कोशन एक स्तंधारी में सबसे बड़ी गरंथी कौन सी होती है आंसर है यकरित अगला कोशन इंटर फेरोन का परियोग किसके नियंतरन के लिए किया जाता है आंसर है कैंसर फेफडों की कोपिकाओं में गैसी ये विन में किस प्रकार होता है आंसर है सक्रिय ट्रांसपोर्ट मानो शरीर में स्वशन के इंदर कहां स्थित होता है मनुश्य में किस प्रकार का उत्सर्जन पाया जाता है जैविक घड़ी मानो शरीड के किस अंग स्थित होती है यह कोशन भी एक्जाम में कई बार पूछा गया अगला कोशन गामा गलूबूली इंजेक्शन का प्रयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है आंसर है हैपेटाइटस पार्चन किरिया के समय अहार नाल में स्टार्च का अंति मुतपात क्या है आंसर है गलूकोज यह आपको याद रखना है नेक्सकोशन है मारा वरिक यानि किड्नी से प्रती मिनट और असत रक्त प्रवा कितना होता है आंसर है एक से 1.2 लीटर प्रती मिनट प्रती रक्षी यानि की अंटि बॉडी क्या है आंसर है गलाकोज प्रोटीन प्यूश गरंठी किस अंग में पाई जाती है आंसर है मस्तिश्ख में सरवादिक CO2 का परिवहन किस रूप में होता है आंसर है बाई कार्बोनेट के रूप में अगला कोशन नेक्स कोशन है मारा री सेर्पिन नामक औशेदी का परियोग किसके लिए किया जाता है आंसर है उच रख्त दाब को कम करने के लिए कौन सी कोशी का प्रती रक्षी का उत्पादन करती है आंसर है लिंफोसाइट कनिका विहीन रख्त का तरल भाग क्या कहलाता है आंसर है प्लाजमा कौन सी गरंती अन्त एवं ब्रहाय स्रावी दोनों प्रकार की है आंसर है अग्नाशिय यह कोशन फिरन धर साल इकजाम में रिपीट होता है अगला कोशन भिंडी में पित वर्न शिरा रो किस कारण होता है आंसर है सफेद मक्खी से आंसर है गन्ना कौड मच्छली के यकरित तेल में कौन सा विटैमिन प्रचूर मातरा में पाया जाता है आंसर है विटैमिन A अगला कोशन एपीथैलमस किन गरंथियों से निर्मित होता है आंसर है पीनियल गरंथी और हैबे निवला द्वारा अगला कोशन कौन सा वर्नक मानव की तोचा को रंग प्रदान करता है एक्जाम में कई बार पुछा गया है मेलानिन वर्नक जो होता है फिर्फडों के उपर का आवरन किसका बना होता है आंसर है प्लूरल कला मानव शरीर में किस एक अंग से हार्मोनों के साथ साथ पाचक एंजाइमों का भी स्थरावन होता है आंसर है अगनाश्य काफी बार एक्जाम में पूछा गया कोशन है यकरीद दुआरा किस प्रोटीन का संसलेशन वह संग्रह किया जाता है आंसर है फाइब बिरेनोजन एवं प्रोट्रॉम्बिन वह बिमारी जिसमें मूतर के साथ रखता है आंसर है हीमोटूरिया यह आपको याद रखना एक्जाम के लिए काफी इंपॉरेंट है मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है आंसर है मस्तिश्क वरिक नलिकाओं के दूरस्त कुंडलित भाग से मुखेता किसका पुंडरा वोशन होता है यह सही आंसर है सोडियम क्लोराइड मास पेशियों के रेशियों में आवेक संरचन के लिए किस प्रदाथ की आवेशकता होती है आंसर है सोडियम ग्लाइकोलिसिस चरण में कितने ATP अनुवों का शुद्ध लाब होता है आंसर है दो लंबे समय तक उपवास रखने का सरवाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है आंसर है किडिनी यानि की व्रिक पर लंगर्हेंस की दृपिकाई किस अंग में उपस्तित होती है आंसर है अगनाशिय यानि की पैंकरियास में किस रख्त समहू का व्यक्ति सरवदाता होता है अंसर है ओच समहू अगला कोशन रानिखेद रोग किससे सम्बन्दित है आंसर है मुर्गियों से कीट और समट यकरित में उपस्तित कौन सा प्रदात मानो शरीर में रक्त को जमने से रोकता है आंसर है हैपेरिन एक्जाम में कई बार पूछा गया है जठर गरंथियां किस अंग में पाई जाती है आंसर है अमाश्य में कौन सी गरंथी मानो शरीर के तापमान को नियंतरित करने में सहायता प्रदान करती है आंसर है थाइरोइड एक्जाम में कई बार पूछा गया कोशन है सफेद कीट किस फसल का रोग है आंसर है सरसो का समाने रूप से लाल रक्त कनिकाओं की आयो कितनी होती है आंसर है 100 से 120 दिन धान का टुंगरो विशानू किस के द्वारा प्रसारित होती है आंसर है हरी पत्ती के फुद्ध को द्वारा अगला कोशन क्रैप्स चकर में गुलकोस के एक अनू से कितने ATP के अनूओं का निर्मान होता है आंसर है 24 ATP अनूओं का ये कोशन भी एक्जाम में कई बार पूछा गया है अगला कोशन नियूरोन का बहार निकला हुआ लंबा भाग क्या कहलाता है आंसर है तंत्री का उक्षियाने की एक्सोन अगला कोशन गेहूं में होने वाले दो प्रमुख कवक रोक कौन से है आंसर है काला रोक मनुष्य के नवजाद शिशू को स्तन गरंथी से निकले पहले स्तराव को पिलाया जाता है जिसे क्लोरोस्टरम कहते है क्लोरोस्टरम शिशू के लिए किस प्रकार लाबधायक है आंसर यह शिशु को रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है अगला कोशन शरीर में संपून रखत किसके माध्यम से शुद होता है आंसर व्रिक यानि किड्नी द्वारा मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन होता है आंसर है चोटी आंत अगला कोशन यदि दोनों जनकों का रुधिर वर्ग A, B हो तो उनके बच्चों का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा आंसर है A, B और A, B अगला कोशन किनवन अर्थात अनाक्सी सोशन की खोच स्वरपथम किस ने की थी आंसर है लूई पाश्चर ने फिर्फरों तक अशुद रक्त किस के द्वारा पहुंचाया जाता है आंसर है फुसफुस धमनी यानि की पल्मिनरी आर्टरी अगला कोशन थैलिस्मिया एक अनुवांशिक बिमारी है यह किसको प्रभावित करती है आंसर है रुधिर यानि की ब्लड को मनुष्य का मस्तिष कितने भागों में विभाजित होता है आंसर है तीन भागों में सेरेबरम, सेरेबेलम और ब्रेन स्टैम नेक्स कुशन कर लेते हैं जलिये प्रानियों में नाइट्रोजन विनिमे से उत्पादित होता है, आंसर है अमोनिया, मानोशरी का कौन सा हार्मोन रक्त के फॉसफेट वे कैल्शियम को नियंतरित करता है, आंसर है परावटू, अगला कोशन, कशेरुक रज्जू, याने कि स्पाइनल कोड में कितनी ज जादा योसफुल है, अगला कोशन, मस्तिक्ष तथा मैरू रज्जू पर चड़ी जिली में सूजन आ जाना किस रोक के लक्षन है, आंसर है मैनेंजाइटिस, सुई चुभाने पर किस अंग में पीड़ा का नुभव नहीं होगा, आंसर है मस्तिश्क, फिफडों द्वारा शुद किया गया रक्त बाए अलिंद यानिकी लेफ्ट ऑर्टरियम में किस के दवारा पहुँचाया जाता है, आंसर है फुसफुश शीरा यानिकी पल्मनरी वेन, तंतरिका कोशिकाउं के तंतरिकाक्ष के चारो और किस प्रदाद का आवरन पाया जाता है, आंसर है मैलन, एक वैसक मनुश्य के रक्त में प्रती 100 मिलिलिटर में हीमोगलोबिन की मातरा कितनी होती है आंसर है 14.5 गराम रक्त में गुलकोंस की मातरा में वृद्धी को क्या कहते है आंसर है हाइपरग्लासीमिया अगला कोशन आयोडिन युक्त नमक क्यूं उप्योगी होता है सही आंसर है क्योंकि यह थाइरोड गरंती का नियंत्रन करता है अगला कोशन रोगों की संडरक्शन के लिए उत्तरदाई कीटों को क्या कहा जाता है आंसर है वैक्ट अमाशे की दिवार का पेशिय संकोचन क्या कहलाता है आंसर है पैरिस्टालेसेज किस अंग के दवारा रक्त से यूरिया प्रिथक किया जाता है आंसर है वरिक यानिकी किड्निस दवारा मानव की जनम के परशाद किस अंग में कोशिका विभाजन नहीं होता है सही आंसर है तंत्री का कोशिका में सोशन गुनांख का मापन किस यंत्र में किसे किया जाता है आंसर है गेनांख सोशन मापी से ग्लाइकोमा किस अंग का रोग है आंसर है नेत्र का अगला कोशन वरिक के चारो और पाए जाने वाले जिली नुमा आवरन को क्या कहते हैं आंसर है पेरिटोनियम अगला कोशन गठिया रोग जिसे कि हम अरिथरेटिस भी बोलते हैं का क्या कारण है आंसर है रक्त में प्रवावित यूरिक एसीड का सोडियम यूरेट के किस्टलों के रोप में जोडों में एकत्रित होना नेक्स कोशन है मारा मानव मस्तिश का कौन सा भाग वृद्धी, सम्रिती और तर्क का केंद्र होता है आंसर है सेरिब्रम इंसुलीन में कौन सी धातो पस्थित होती है सही आंसर है जस्ता जिसे कि हम जिंक भी बोलते हैं जेट डन इसका फॉर्मूला होता है शरीन में कौन सी गरंथियां वाहिनी हीन होती है नि डक्टलेस होती है आंसर है अंतस्तरावी गरंथिया यक्रित एवं मांस्पेशियों में उर्जा किस रूप में जमा होती है आंसर है ग्लाइकोजन के रूप में इंसूलीन में कौन से धातू मौजूद है आंसर है जस्ता मानोशरी में छोटी आंथ होती है आंसर है अब सोशन के लिए सोशन किरिया में वायू के किस घटक की मातरा में कोई परिवर्तन नहीं होता आंसर है नाइट्रोजन BCG यानि की बैसिली कैलमेटी ग्यूरीन का टीका नवजाश इशू को कब लगाया जाता है आंसर है जनम के तुरंत बाद दो तंत्रिका कोशिकाओं की मिलन को क्या कहते है आंसर है सिनैप्स एक वैसक सुवस्त मनुष्य द्वारा एक दिन में उत्सरजित मूतर की मातरा कितनी है आंसर है लगबक डेड़ लिटर पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है आंसर है यकरित मस्तिश की बिमारी को किस से पहचाना जाता है आंसर है विद्यूत मस्तिश्क लेक सोशन में रुधिर का कौन सा गठक ओटू का अफसोशन करता है आंसर है लाल रक्त कनिकाएं यानि की आर्बीसीज यकरित शोध कैसा रोग है यानि हैपेटेटिस कैसा रोग है मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है आंसर है 29 वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक एंजाइम किस अंग द्वारा स्तरावित होता है आंसर है यकरित यानि की लीवर द्वारा अगला कोशन प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंतरन केंदर कहां स्थित होता है आंसर है कशे रुख रज्जू में अगला कोशन नेक्स कोशन है मारा पोलियो माइलेटाइस रोग किस से फैलता है आंसर है विशानू से रक्त में आरेच क्या है आंसर है प्रतिजन हमारे शरीड का सबसे दृट भाग कौन सा है आंसर है दंत वलग जिसे कि हम एनेमल भी बोलते हैं अगला कोशन शल्ले किरिया में आर्थोप्लास्टी का क्या कारे है आंसर है जोड का प्रतिस्थापन करना अगला कोशन है मारा पसलियों के कितने जोडे पाए जाते हैं आंसर है बारा जोडे वैसक मानोव में शरीरिक में जल का प्रतिशत कितना होता है आंसर है पैंसर प्रतिशत मानोव शरीरिक को सबसे मजबूत पेशियां कौन सी है आंसर है जबडों की अगला कोशन परिवर्तन शीर भ्रून की सुशकन यानि की ड्राइंग से कौन रक्षा करता है आंसर है उल्म यानि की एमोनियन अगला कोशन और उधिर के जमने में किस खनीज की अवशक्ता होती है आंसर है केल्शियम त्वचा पर चोड लगने के बाद इसका पुन्रुदवन यानि की डीजैनरेशन किसके द्वारा किया जाता है आंसर है घनाकार उपकला अगला कोशन कंट्रा जिसे की हम टेंडन भी बोलते हैं किसको जोडती है आंसर है पेशी को अस्थी से अगला कोशन अस्थी का मैट्रिक्स किस प्रोटीन का बना होता है आंसर है औसीन का अगला कोशन भोजे निगलते समय स्वशन मार की संग द्वारा बंध हो जाता है आंसर है एपिगलोटेस ये भी आपको याद रखना एक्जाम में कई बार पुछा गया है आंसर है लूकेमिया अथवा रख्त कैंसर सिशूओं में अतीसार का क्या कारण है आंसर है रोटा वाइरस शुएत रुधिर कनिकाओं का प्रमुक कारे क्या है आंसर है शरीर की प्रतिरक्षा लाल रख्त कनिकाओं शरीर के किस अंग में नश्ट होती है आंसर है पलिहा यानि की स्प्लीन मनुश्य का औसत रक्तचाप कितना होता है आंसर है 120 by 80 mm of Hg अस्थियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है आंसर है औसीन पानी से भै नामक बिमारी किसके द्वारा उत्पन होती है आंसर है विशानों के द्वारा अस्थियों को कठोर बनाने वाले लवन मुखेता क्या होती है आंसर है कैलशियम और मैगनिशियम के फॉसफेट नेक्स कोशन है मारा लसीका यानि की लिंफ में किन रुधिरानूं की अनुपस्तिती होती है आंसर है लाल रुधिरानू यानि की आर्विसिस कौन सा प्रोटीन तोचा, बाल, नाखून, सींग तथा खुर, निर्मान में सहयक है आंसर है कैरेटिन मनुश्य के शरीर में रक्त का दाप कितना होता है आंसर है वायू मंडलिया दाप से अधिक अस्तियों में मुख्यता कौन से अकार्बनिक परदात पाए जाते है आंसर है कैल्शियम तथा मेगनिशियम फॉस्फेट मज़ा गुहा का निर्मान किस परकार की कोशिकाओं करती है आंसर है औस्टियो क्लास्ट अस्तियों का निर्मान किन उतकों से होता है आंसर है सईयोजी उतकों से सिश्वों में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती है आंसर है 300 मानव शरीर के किस अंग में सबसे अधिक अस्थियों की संख्या होती है आंसर है हाथ में दिल का दोड़ा परने के पहले घंटे को किस नाम से जाना जाता है आंसर है golden hour मनुष्य के शुकरानू में आटो सुन की संख्या कितनी होती है आंसर है 22 इस्तरियों में संपून गुनसोतर प्रारूप को कैसे बर्देशित किया जाता है आंसर है 44 प्लस एकसक्स कलाई के अस्थियां क्या कहलाती है आंसर है कारपल्स एक्जाम में कई बार पूछा गया है अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें हमारा जो ब्लॉगिंग चैनल है रवी अदिती ब्लॉग्स इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजए रवी अदिती ब्लॉग्स और फिर अगर आपने डिली करेंट अफेयर पढ़ना उसके लिए हमारा अलक्सी चैनल है जिसका नाम है करेंट अफेयर बाई रवी करेंट अफेयर बाई रवी नेक्स कोशन कर लेते हैं अब आतकारीन हार्मोन किसे कहा जाता है आंसर है अडिनल को टेस्टेसरोन हार्मोन का स्तरावन किसके द्वारा होता है आंसर है पुरुशों की व्रिशन द्वारा स्वर्पथम किस हार्मोन की खोज की गई थी आंसर है सेक्रिटीन की अगला कोशन मानो शरीड के किस अंग में लसिकाई कोशिकाई बनती है आंसर है पलिया में RBC का कबरिस्तान किसे कहा जाता है पलिया को हीमगलोबीन में कौन सा धातु मजूद होता है आंसर है लोहा रक्त का ठक्का बनने में आविशक अंजाइम कौन सा है आंसर है थ्रॉम्बिन पेस मेकर का क्या कार्य होता है आंसर है हिरिदय स्पन्दन उत्पन करना आरेच प्रतीजन कहां उपस्थित होते हैं आंसर है लाल रुधिरानाओं उपर उत्कों में ऑक्सिजन की कमी से कौन सा रोग होता है आंसर है है अईपोक्षिया आखरी Queslei करते हैं इस वीडियो का आप हमारी Current Affairs की book जिसका नाम है Ravie Current Affairs और GK की book Ravie GK book को खरी सकते हो Flipkart या Amazon से अपके हर एक्जाम के लिए काफी ज़ादा यूसफुल है फिर जो हमारी GK की book के से 50,000 हमने GK कोशन लिए हैं कि हर एक्जाम में काफी ज़ादा यूसफुल रहने वाले है Directly question friends हमारी book से पूछे जाते हैं क्योंकि हमने बहुत महनत करी है अपनी इस book के उपर ठीक है friends, Daily Current Affairs पढ़ना है आपने तो Current Affairs by Ravie को subscribe कर लिजे ठीक है यहां पर लिएता हूँ Current Affairs by Ravie ठीक है friends और English में अगर आपने यही वीडियो देखनी है तो Ravie Aditi Classes को subscribe कर लिजे यहां पर लिएता हूँ Ravie Aditi Classes और फैंट जल्दी में live आने वालों अपनी blogging channel के उपर तो हमारा blogging channel है Ravie Aditi Vlogs ठीक है यहां पर लिएता हूँ Ravie Aditi Vlogs ठीक है friends इसको भी आप subscribe कर लिजे और friends इस वीडियो का PDF आपको Telegram पर मिल जागा हमारे Ravie Study IQ G के नाम से है आप इस Telegram को भी join कर लिजे हमसे Facebook, Instagram पर Telegram पर जूर सकते हो Ravie Study IQ G के नाम से है तो चलिए friends अब हम मिलते हैं next video में thank you and wish you all the best